ओम शांति। आज दिनांक 15 july 2022, प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हारे सच्चे तीर्थ हैं शांति धाम और सुख धाम। तुम्हें रूहानी पंडा सत्य तीर्थ कराने आया है। तुम राजाई और घर को याद करो। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम्हारे सच्चे तीर्थ हैं शांति धाम और सुख धाम। तुम्हें रूहानी पंडा सत्य तीर्थ कराने आया है। तुम राजाई और घर को याद करो। अर्थात हम बच्चे तिरसठ जन्मों से भक्ति मार्ग में भटकते आ रहे थे, ठोकरे खाते आ रहे थे, कितने तीर्थ किए, जिस्मानी यात्राएं करते थे। अब बाबा हमें उन भटकनों से छुड़ाने आए हैं, सच्चे सच्चा तीर्थ कराने आए हैं। बाबा कहते हैं उन तीर्थों से कोई फायदा नहीं हुआ और ही गिरते चले गए। अब मैं सत बाप तुम बच्चों को सत तीर्थ कराने आया हूं, रूहानी पंडा बनकर आया हूं, रूहानी यात्रा सिखाता हूं। तो रूहानी यात्री बनकर तुम बच्चे अपने घर शांति धाम को याद करो और जहां तुम राजाई करोगे उस सुख धाम को याद करो। यही तुम्हारे सच्चे तीर्थ हैं। प्रश्न किया बाबा ने, तुम्हारी किस मेहनत को बाप ही जानते हैं? बाप ने उस मेहनत से छूटने की कौन सी युक्ति बताई है? बाबा प्रश्न करते कहते, तुम्हारी किस मेहनत को बाप ही जानते हैं? बाप ने उस मेहनत से छूटने की कौन सी युक्ति बताई है? उत्तर में बाबा कहते, बाप जानते हैं बच्चों ने आधा कल्प भक्ति मार्ग में दर दर भटक कर बहुत ठोकरें खाई हैं, बहुत मेहनत करते भी प्राप्ति अल्पकाल क्षणभंगुर की हुई है।
एकदम जंगल में जाकर फंस गए, विकारों रूपी डाकुओं ने लूट लिया। अब बाप इस मेहनत से छूटने की युक्ति बताते, बच्चे सिर्फ मुझे याद करो, मेरे से ही सच्ची सगाई करो। इस मेहनत की बाबा कहते इस बेहद की सगाई में ही मजा है। देह अभिमान रूपी बड़े डाकू से बचने के लिए अपने को इस देह से न्यारी आत्मा समझो। बाबा हम बच्चों को भटकन से, रावण की जेल से, विकार रूपी जाले से मुक्त कराने आए हैं। तो बाबा कहते ये विकार रूपी डाकुओं के तुम जंगल में फंस गए हो, अब जंगल से लिबरेट करने के लिए मैं आया हूं। तो युक्ति बताते बाबा कहते अशरीरी बनने का अभ्यास करो। जो देह भान है ये सबसे बड़ा डाकू है, फिर इसके सगे संबंधी और है। जब तुम देह भान में होते हो तो जंगल में फंस जाते हो और डाकू तुम्हें लूटने लगते हैं। तो इससे बचने का एक ही उपाय बाबा कहते देही अभिमानी बनने का पुरुषार्थ करो, अर्थात देह से न्यारी आत्मा समझो। गीत सुनाया बाबा ने, ओम नमो शिवाय, ओम शांति। बच्चों को रिफ्रेश करने के लिए रिकॉर्ड भी काफी होते हैं, इसलिए बाप कहते हैं और फर्नीचर आदि तो घर में लाया जाता है, पांच सात रिकॉर्ड भी घर में रखो, भल बाल बच्चे भी रिकॉर्ड सुने तो भी नशा चढ़े। महिमा तो सारी एक बाप की है ना, परंतु इस समय कोई उनको जानते नहीं और तो मनुष्य की ढेर महिमा करते हैं। फॉरेन के कोई आदमी आते हैं तो उनके दर्शन करने के लिए जाते हैं। बाप की सिर्फ बच्चे ही जानते हैं, बाप को सिर्फ बच्चे ही जानते हैं। एक ही बाप है जो पतित दुनिया से पावन दुनिया में ले जाते हैं। पतित दुनिया है विषय सागर, पावन दुनिया है क्षीर सागर। तो मीठे मीठे बच्चे, तुम यह भी निश्चय करते हो कि हमको अब श्रीमत मिली है, रूहानी पंडा मिला है, जिस्मानी पंडे हैं जिस्मानी यात्रा कराने के लिए। मनुष्य कितने यज्ञ, तीर्थ आदि करते आए हैं, परंतु फायदा तो कुछ नहीं। तुम बच्चों की बुद्धि में यह ज्ञान रहना चाहिए जिससे खुशी रहे। जन्म जन्मांतर कितने तीर्थ किए हैं, परंतु सच्चा तीर्थ एक ही है अथवा दो कहो, और कराने वाला है बाप। वह समझते हैं यज्ञ तीर्थ करने से भगवान मिलेगा। अच्छा, वह कहाँ ले जाएंगे? जरूर अपने घर ही ले जाएंगे। वास्तव में सच्चा सच्चा तीर्थ है सुख धाम और शांति धाम। तुम बच्चों की बुद्धि में है कि हमें सच्चे सच्चे तीर्थों को ही याद करना है। यही मनमना भाव है। बच्चे जानते हैं हम अभी तीर्थों पर जा रहे हैं। बाप कहते हैं अपने घर को और राजाई को याद करो। स्वर्ग का रचयिता एक बाप ही है, उसको हेवनली गॉडफादर कहा जाता है। इसलिए पूछा जाता है हेवनली गॉडफादर से आपका क्या संबंध है? अगर सिर्फ तुम पूछेंगे कि गॉडफादर को तुम पहचानते हो तो झट कह देंगे हाँ, वह सर्वव्यापी है। तो यह समझाने की युक्ति रची जाती है कि बच्चों को सहज हो जाए। तकलीफ तो बहुत देखी है ना, आधा कल्प तिरसठ जन्म तुम आसुरी मत पर चले हो। पुरुषार्थ तो किया जाता है अच्छी प्रारब्ध पाने के लिए, परंतु तुम जानते हो अभी हमारी चढ़ती कला हुई नहीं है और ही गिरते आए हैं। कितना माथा मारते रहते हैं, भक्ति मार्ग में कितनी मेहनत की, दर दर भटकते हो। बाप जानते हैं बच्चों ने बहुत मेहनत की है, बहुत तकलीफ उठाई है, तिरसठ जन्म बहुत धक्के खाए हैं। जैसे सन्यासी लोग कहते हैं इस दुनिया में काग बिष्टा समान सुख है।
वैसे तुमने जो इतनी मेहनत की, थोड़ा सा अल्पकाल का सुख मिला, क्योंकि साक्षात्कार हुआ, थोड़ा सा सुख हुआ। अब तो बाप कहते हैं, बच्चे तुमने बहुत ठोकरें खाई हैं, एकदम जंगल में जाकर फंसे थे। जंगलों में डाकू रहते हैं। इस जंगल में भी कई डाकुओं ने तुमको, बाबा कहते, इस जंगल में भी कई तुमको लूटने वाले डाकू मिलते हैं। सबसे पहले पहले आता है देह अभिमान। इसके साथी कितने बड़े डाकू हैं। यह है आदि मध्य अंत दुख देने वाले नंबर वन डाकू। वह किसको भी पता नहीं। तुम कहते हो यह बड़े ते बड़े डाकू हैं। मनुष्य कहते हैं यह डाकापना जरूर चाहिए। बाप कहते हैं इन डाकुओं ने क्या तुम्हारी हालत कर दी। एक दो की काम कटारी से मारते हैं, एक दो को काम कटारी से मारते हैं, कितना खर्चा करते हैं। धक्का खाते खाते अब क्या हाल हो गया है। अब यह तो बेहद की बातें हैं। हाँ, आज बच्चा जन्मा, खुशी हुई, कल मर जाता है तो रोने लग पड़ते। दुनिया की हालत देखो अब क्या है। अब तुम जानते हो बाबा आया हुआ है, वही सतगुरु है। वो गुरु लोग तो अनेक प्रकार के रास्ता बताते हैं। बाबा कहते वो गुरु लोग तो अनेक प्रकार के हैं, रास्ता बताते हैं, जप तप दान पुण्य आदि करने से भगवान मिलेगा, परंतु उसमें कितना खर्चा लगता है। यहाँ कोई खर्चा नहीं, सिर्फ कहते हैं बाप को याद करो। यह सच्ची सगाई है। कन्या की सगाई होती है ना, उनको क्या पता किससे सगाई होगी। यह भी कहते हैं कि भगवान साजन आएगा जरूर, परंतु जानते नहीं हैं। वह है हद की बात। इस बेहद की सगाई में कितना मजा है। बाप कहते हैं मैं तुमको श्रीमत देता हूं, तो उस पर सबको चलना पड़े। तुम जानते हो कल्प कल्प श्रीमत मिलने से ही भारत श्रेष्ठ बनता है।
भारत को ही पैराडाइज कहते हैं। सेंसिबल जो हैं वह समझेंगे बरोबर पैराडाइज भारत ही था। भारत में ही गॉड गॉडेज का राज्य था। तुम उन्हें समझा सकते हो कि भारत जब हेवन था उस समय तुम थे नहीं, कोई भी नेशनलिटी नहीं थी। गॉड गॉडेज का राज्य समझते थे। कृष्ण को ही बाबा कहते, कृष्ण को ही कभी लॉर्ड कभी गॉड कह देते हैं। श्री कृष्ण का ही मान है। लॉर्ड क्यों कहते हैं? क्योंकि उनको भगवान समझते हैं। गीता के भगवान ने सबको सदगति दी है, नाम कृष्ण का डाल दिया है, इसलिए कृष्ण का बहुत मान है। कहते हैं कृष्ण सांवरा, कृष्ण गोरा, श्याम सुंदर। कैसे कैसे काले चित्र बनाते हैं। काली माता बनाई है कलकत्ते की। आसपास जहां तहां काली के ही मंदिर होंगे। जगत अम्बा के चित्र भी किस्म किस्म के बनाते हैं। अभी तुम्हारी बुद्धि खुल गई है। यह कौन बैठकर समझाते हैं? सतगुरु, सत बाबा, सत शिक्षक। उनका नाम है सत, सच बोलने वाला, सच जानने वाला। ग्रंथ सुखमनी में उनकी बहुत महिमा है। वह आकर सचखंड की स्थापना करते हैं और मनुष्यों को ऐसा सच्चा बनाते हैं। तुम सबको सच बताते हो, सिख लोगों को भी समझाना तो बहुत सहज है। वह अकाल तख्त को भी मानते हैं। सत श्री अकाल तख्त है यह। विचारों को कुछ भी पता नहीं कि सत श्री अकाल किस तख्त पर बैठते हैं। आत्मा शरीर रूपी तख्त पर बैठती है। कितना बड़ा तख्त है, बाप आकर इस तख्त पर बैठते हैं। यह है अकाल तख्त। ज्ञान सागर बाप इनमें बैठ हमको मुक्ति, जीवन मुक्ति की राह दिखा रहे हैं। ब्रह्मांड सृष्टि के आदि मध्य अंत की सब बातें समझाते हैं। जिस बात को कोई नहीं जानते हैं, सब अपनी अपनी बड़ाई में मस्त हैं। तुम्हारी मस्ती देखो कैसी है। तुम जैसे मास्टर नॉलेजफुल बन गए हो।
अब तुमको सारी नॉलेज मिली है। जानते हो, पढ़ाते हैं तो साथ में आशीर्वाद भी होती है, मांगने की दरकार नहीं रहती। टीचर का काम है पढ़ाना, पढ़ना तुम्हारा काम है। तुम्हारी बुद्धि में यह नॉलेज ही फुल होनी चाहिए। नाटक में सभी एक्टर्स बुद्धि में रहते हैं ना। इस बेहद के नाटक के भी मुख्य एक्टर्स देखो, बाप भी कैसे आते हैं, कैसे नॉलेज सुनाते हैं, कितने विघ्न पड़ते हैं, अबलाओं पर अत्याचार होते हैं। कोई पति अपनी पत्नी के लिए धन छोड़ जाते हैं, परंतु बच्चा नालायक निकल पड़ता है, जो माँ को भी दुखी करता है। बाबा तो अनुभवी है, बाबा ने रथ भी अनुभवी लिया है। गांवड़े का छोरा कहते हैं, कृष्ण तो विश्व का मालिक था, उनको थोड़े ही गांवड़े का छोरा कहेंगे। वह तो गोरा था, बेकुंड का मालिक था। जब सांवरा बनता है तब गांव में रहता है। तो कृष्ण ही अंतिम जन्म में गांव का छोरा कैसे बना है, यह तुम जानते हो। बाबा खुद भी वंडर खाते हैं। हम क्या थे, अभी बाबा को मालूम पड़ा है श्रीमत द्वारा, तुमको भी मालूम पड़ता है, वंडर है ना। बाबा कहते अभी बाबा को मालूम पड़ा है श्रीमत द्वारा, तुमको भी मालूम पड़ा है, वंडर है ना। कितना बड़ा मालिक और फिर कितना नीचे आ जाते हैं। काम चिता पर चढ़ने के बाद फिर गिरते आए हैं। अभी तुम समझते हो कि कृष्ण को गांवड़े का छोरा क्यों कहते हैं। खुद बाबा बतलाते हैं पहले क्या थे, अब क्या बने हैं, ततत्वम। अब तुम समझते हो कहाँ की बात कहाँ ले गए हैं। श्याम सुंदर का अर्थ भी अब समझाएं। हम भी ऐसे थे, हमने भी चौरासी जन्मों का चक्र लगाया है। अब नाटक पूरा होता है, अब जाते हैं अपने घर। बड़ी सहज बात है। बाप कहते हैं मामेकम याद करते रहो और वर्षे को याद करो, सबको रास्ता बतलाओ। ज्ञान अंजन सदगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश।
गायन भी कितना अच्छा है। अंधेरे के बाद फिर सोजरा होता है। ब्रह्मा का दिन और ब्रह्मा की रात। तुम्हारी बुद्धि में अब सारा राज आ गया है। जानते हो अभी हम संगम युग पर बैठे हैं। सब अभी गए कि गए अपने घर। बाबा सम्मुख बैठ बच्चे बच्चे कहते हैं, ब्रह्मा मुख द्वारा इस रथ में बैठे हैं, वही ज्ञान का सागर है यह ब्रह्मा, फिर हो जाता है मास्टर ज्ञान का सागर। ज्ञान सागर पतित पावन इस तन में है। खुद भी कहते हैं कि मैं इस तन में आता हूँ, नहीं तो किसके तन में जाऊँ, जो ब्राह्मण भी बनाऊँ और नॉलेज भी दूँ। क्या बेल में जाऊँगा? बाबा कहते क्या बेल में आऊँगा? आजकल बेल के मस्तक पर भी शिवलिंग बनाते हैं, तो ब्रह्मांड भी जरूर चाहिए। तो ब्रह्मांड कहाँ से आए? जरूर एडॉप्ट करना पड़े तो ब्राह्मणों को। बाबा कहते, बाबा कहते क्या बेल में आऊँगा? आजकल बेल के मस्तक पर भी शिवलिंग बनाते हैं, तो ब्राह्मण भी जरूर चाहिए। तो ब्राह्मण कहाँ से आए? जरूर एडॉप्ट करना पड़े ब्राह्मणों को। अभी तुम ब्राह्मण बने हो, फिर देवता क्षत्रिय बनेंगे। जिस्मानी ब्राह्मणों की बात नहीं है, वह है कुक वंशावली। तुम ब्राह्मण हो मुख वंशावली। तुम अच्छी रीति समझा सकते हो ब्रह्मा द्वारा स्वर्ग की स्थापना। वह ब्राह्मण तो यह जानते ही नहीं, वह यह ज्ञान कहाँ से आए? बाबा कहते वह यह ज्ञान कहाँ से लाए? बाप अच्छी रीति समझाते हैं, बच्चे जितना हो सके और झरमुई झगमुई छोड़ दो। शरीर निर्वाह अर्थ तो धंधा आदि करना ही है, बाकी जो समय मिले मोस्ट बिलवेड बाप को याद करना है। वह भी बच्चों को इतना प्यार करते हैं। मित्र संबंधी आदि ढेर थे, परंतु उन सबसे बुद्धि योग हटाए। नए संबंध में कितना लव रहता है। सर्विसेबल बच्चों को छाती से लगा लें। बहुत बच्चे सपूत हैं, बहुत अच्छी सर्विस करते हैं, अंधों की लाठी बनते हैं, दुखियों को सुखधाम का मालिक बना रहे हैं।
तो बाप ऐसे बच्चों पर बलिहार जाते हैं, खुद सुख नहीं लेते, कहते हैं तुम ही सुख लो, हम तो मुक्ति धाम में जाते हैं। ड्रामा में पार्ट तुम्हारा ही है, बेकुंड का मालिक हमको नहीं बनना है, बेकुंड के मालिक तुम बनते हो। उस समय तुम गोरे हो, फिर राज्य गवाते हो तो सांवरे बनते हो। सांवरे और गोरे का अर्थ कितना अच्छा है। बाबा ने चित्र भी ऐसा बनवाया है, श्याम और सुंदर। चौरासी जन्म कैसे लेते हैं, फिर ब्रह्मा द्वारा राजयोग कैसे सीखते हैं। लोग तो कृष्ण को जन्म मरण रहित कह देते हैं, तुम कृष्ण के चौरासी जन्मों को सिद्ध कर बतलाते हो, इसलिए वह काट कर सिर्फ चित्र रख देते हैं। वंडरफुल है। मनुष्यों की बुद्धि कितना पलटाना पड़ता है बुद्धि को। बाबा कहते वंडर है मनुष्यों की बुद्धि, कितना पलटा पड़ता है बुद्धि को। अब तुम्हारी बुद्धि पलटी हुई है, यह भी तुम बच्चे जानते हो इस दुनिया की इंड है। तुम बोल सकते हो इन बॉम्ब्स आदि से सृष्टि का विनाश हुआ था, तुम यह क्या कर रहे हो? वेस्ट ऑफ टाइम कर रहे हो। बचने का कितना भी प्रबंध करेंगे परंतु मरना तो जरूर है ही। बॉम्ब्स आदि कितने खौफनाक बनाए हैं, दुनिया की हालत देखो क्या है। बाकी थोड़ा समय है, मौत आया कि आया। कल्प पहले मुआफिक सबके शरीर धन दौलत आदि सब मिट्टी में मिल जाएंगे। बाकी हम सब आत्माएं बाबा के पास जाकर पहुंचेंगी, फिर अपनी राजधानी में आकर डांस करेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते, पहली पॉइंट, अपनी बुद्धि को नॉलेज से सदा फुल रखना है। बाप से आशीर्वाद व कृपा मांगने के बजाय पढ़ाई पर पूरा ध्यान दे, अपने ऊपर आपे ही कृपा करनी है। अपनी बुद्धि को नॉलेज से सदा फुल रखना है। बाप से आशीर्वाद व कृपा मांगने के बजाय पढ़ाई पर पूरा ध्यान दे, अपने ऊपर आपे ही कृपा करनी है। दूसरा पॉइंट बाबा कहते, दुखियों को सुखधाम का मालिक बनाने की सेवा करनी है। ऐसा सपूत सर्विसेबल बनना है जो बाप भी बलिहारी जाए। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते, मन बुद्धि की एकाग्रता द्वारा हर कार्य में सफलता प्राप्त करने वाले कर्मयोगी भव। मन बुद्धि की एकाग्रता द्वारा हर कार्य में सफलता प्राप्त करने वाले कर्मयोगी भव। डिटेल में बाबा कहते, दुनिया वाले समझते हैं कि कर्म ही सब कुछ है, लेकिन बाप दादा कहते हैं कि कर्म अलग नहीं, कर्म और योग दोनों साथ साथ हैं। ऐसा कर्मयोगी कैसा भी कर्म होगा उसमें सहज सफलता प्राप्त कर लेगा। चाहे स्थूल कर्म करते हो चाहे अलौकिक करते हो, लेकिन कर्म के साथ योग है। माना मन और बुद्धि की एकाग्रता है तो सफलता बंधी हुई है। कर्म योगी आत्मा को बाप की मदद भी स्वतः मिलती है। स्लोगन में बाबा कहते, बाप के स्नेह का रिटर्न देने के लिए अंदर से अनासक्त व मन मनाभव रहो। बाप के स्नेह का रिटर्न देने के लिए अंदर से अनासक्त व मन मनाभव बनो। तो ये थे बाबा के महावाक्य 15 july 2022 के। अच्छा, ओम शांति।